हेलो एवरीवन, आज हम गणेश जी के लिए मोदक बनाएंगे। ट्रेडिशनल मोदक फटाफट बनने वाले तरीके से। तो आइए शुरू करते हैं। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले चावल के आटे से डो बनाएंगे। गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे। इसमें डालेंगे एक कप पानी। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और आधा चम्मच नमक। पानी में उबाल आने तक इसे कुक करते हैं। पानी उबल रहा है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और यह एक कप चावल का आटा पानी में डाल देते हैं। इसे इस तरह से मिला करके 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। इसे हम अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे और इसे ढक देंगे। भाप से ये थोड़ा और अच्छे से कुक हो जाएगा। और तब तक हम बनाते हैं मोदक की Stuffing. गैस को ऑन कर देंगे। यह हमने आधा कप गुड़ लिया है, वज़न में 75 ग्राम है। और इसे ऐसे ही चलाते हुए मेल्ट होने देते हैं। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे ताज़ा नारियल ग्रेट किया हुआ। अब हम इसमें डालेंगे काजू और बादाम का पाउडर। फ्लेवर के लिए चार से पाँच इलायची के दाने। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए इसे भून लेते हैं। Stuffing अच्छे से बन कर के तैयार हो गई है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। जो ये चावल के आटे का डो हमने रखा था वो भी अब ठंडा हो गया है। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। हाथ में थोड़ा सा घी लगा करके अब इसे अच्छे तरीके से मसलते हुए एकदम स्मूथ बनाएंगे। डो अच्छे से बन गया है। अब हम इसे स्टीम होने के लिए पानी को गर्म होने के लिए रख देते हैं। हमने दो कप पानी लिया है। एमएल से नापे तो 600 एमएल है। गैस की फ्लेम को ऑन करके पानी में उबाल आने देते हैं। तब तक हम छन्नी में घी लगा लेते हैं। घी लगाने से छन्नी में मोदक चिपकता नहीं है। छन्नी को बर्तन के ऊपर रख देंगे। जब तक स्टीम करने के लिए पानी उबल रहा है तब तक हम सांचे में घी लगा लेंगे। डो में से थोड़ा सा डो निकाल लेंगे। इसे थोड़ा सा हाथ से बाइंड कर देंगे और सांचे में इस तरह से इसे डाल देंगे और इसे दबा करके सेट करना है ताकि यह सांचे का शेप ले ले।
इसमें थोड़ा सा Stuffing उठाएंगे और इसमें इस तरह से डाल देंगे। थोड़ा सा दबाएंगे इस तरीके से। अब हम इसे बंद कर देंगे। Stuffing थोड़ा सा भी खुला नहीं रहना चाहिए। अब हम सांचे को खोलेंगे। कितना सुंदर मोदक बन करके तैयार हो गया है। बस इसी तरह से सारे मोदक को बना करके हम तैयार कर लेंगे। सांचे को बंद किया, इसमें से थोड़ा सा डो उठाया, बाइंड किया इस तरीके से, चारों ओर अच्छे तरीके से दबा करके इसे सेट कर लिया और इसमें Stuffing फिल करेंगे और इसे इस तरीके से अच्छे से बंद कर देंगे। यह सारे मोदक हमने इस तरीके से बना लिया है। हमने स्टीम करने के लिए रख दिया है। 10 से 12 मिनट तक हम ढक करके इसे स्टीम करेंगे। 10 से 12 मिनट में मोदक बन करके अच्छे से तैयार हो जाता है। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम कैप को हटाते हैं। देखिए कितने अच्छे मोदक बन करके तैयार हो गए हैं। तो आप मोदक बनाइए, गणेश जी को चढ़ाइए और एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।